लेटेस्ट अपडेट्स के लिए अल्ट्रा चनल्स को सब्सक्राइब करें और डेल आइकुन को प्रेस करें अगर सिफारिश वालों को ही नौकरी देनी होती है तो ये दफ्तर वाले हमें इंटर्व्यू के लिए क्यों बुलाते हैं भारत डिगरी हाथ में लिए यूच्चिप खड़े रहने से कुछ नहीं होगा इंटर्व्यू यूँ खवालाते हैं में आपड़ी है में मस्टर आफ रहर सुप्सराइब उनिवर्सिटी आपक हाँ माल निकालो माल अहा हाँ कर दो कर दो कर हाँ कर दो आपके निए प्राइब कर दोत है तो है। मुझे रुपया चाहिए, मेरी माँ बहुत बीमार है तुम्हे रुपया मिलेगा, पर पहले मेरी शर्ट तो मानो आउ मेरी जान हुपकाता आप से कहा गया है कि ये जमीन खाली कर दें और अपने जोपड़ियां से टालें सरकार जोपड़े हटाने का तो हुकम कई बार दिया सरकार ने मगर यहां से हटाकर कहा ले जाएं ये आज तक नहीं बताया सरकार ने ये सब कुछ हम नहीं जानते ये जमीन सेट जी की है और सेट जी यहां पे अनाफा श्रम बनाना चाहते हैं भगवान मेरे भारत के दुख दूर करते है उसे नाखरी दिलवाते भगवान सोजाओ माँ और भगवान को भी सोने दो तुलो रहाया बेटा आज तो बहुत बड़े दफतर में गया था ना कल एक और बड़े दफतर में जाना है मा तुमने राश हो गई मैंने जरी जनम पत्री एक जोतिशी को दिखाई थी राहू केतू अपनी जगे पयाटल है ना वो कहता था एक तो महीने में स्टप्ठीख हो जाएगा मा मेरी जनम पत्री, मेरी कुंडली ये डिगरी है डिगरी और इसकी किसमत में कितने राहू है कितने केतू ये कोई जोतिशी नहीं जानता किस-किस को देखिए, किस-किस को रोईए आराम बड़ी चीज है मुढ़के सोईए क्या हुआ क्या हुआ? कुछ नहीं भारत अपने दिन कब बदलेंगे? जब नौकरी मिलेगी नौकरी कब मिलेगी? जब दिन बदलेंगे जाने वो दिन कब आएगा? आएगा भारत सच कहती हूँ चार सार पहले जब तुम्हें एंजिनेरिंग की डिगरी मिली थी न तब से यही सपने देख रही हूँ कि तुम्हें कोई अच्छी से नौकरी मिलेगी फिर बसों के लाइनों में नहीं लगना पड़ेगा अपनी भी एक कार होगी आकाश को छूता हुआ एक सुंदर सा घर होगा रंग भी रंगी कपड़ों से अलमारियां भरी होंगी पढ़िया से बढ़िया गहने पहनूंगी और फिर हवाई जहास में बैटकर आकाश में उड़ेंगे ए शेख चिल्ली की चाची क्यूं मेरा सच्ण नहीं पसंद हो तो तुम्हारी हर पसंद पसंद है हाई ने मैं मर जाओ वाँ कहां चली तुम भी आओ ना परसात में भीग जाएंगे मेरे कपड़े के लिए हो जाएंगे तो क्या हुआ शीचल आदे घंटे बाद एक इंट्रीव के लिए पहुंचना है कौन जाने बरसों बाद इस गिगरी की किसमत खुल जाए और मुझे नौकरी मिल जाए ये हाँ आरे हाई हाई ये मजबूरी ये मौसम और ये दूरी आरे हाई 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 मजबूरी ये मौसम और ये दूरी मुझे पल पल है चड़ पाए तेरी धौक के अधी ना कृरीब मेरो लाखों कासा वन जाए हाई हाई ये मजबूरी ये मौसम और ये दूरी ये मौसम और ये पाए हाई हाई ये दूरी चितने सावन बीद गए बैठी वुआ आस लगाए जिस सावन में मिले सजनवा वो सावन कब आए कब आए मधुर मिलन का ये सावन हाथों से निकला जाए तिर दो टक्या दिनों करी में मेरो राखों का सावन जाए हाई हाई ये मजबूरे ये मौसम और ये भूरे प्रेम का ऐसा बंधन है जो बंध के फिर न तूटे अरे नोकर का है क्या भरासा आज मिले खल छूटे खल छूटे अंबर पे है रचो सयं पर फिर भी तू घबराए तिर धो टक्या दिनों करी मेरो लाखों का सावन जाए मुझे पल पल है तरपाए तेरी धो टक्या दिनों करी मेरो लाखों का सावन जाए हाई हाई ये मजबूरे ये मौसम और ये भूरे टेंगे लुप लुप एंस्वटी 106 अचाह भी आज मेरा और चंपा काफीज थरने का आक्स सजेए ना भरेगी तो हम लोगों का नाम कटेगा नाम ही कटेगा नाक तो नहीं कटेगी विजे भाईया तुम्हारे कॉलेज में स्काइख है इसने तुम्हें कोई चिंता नहीं मुझे क्यूं चिंता होगी 111, जबकि हमारी पढ़ाई की चिंता हमारा पढ़ा लेखा वेकार भाई करता है 11 Canada, पक्तेरा नहीं करता था मैं कोशिश करते करते ठख चुका हूं अब मुझे और बंदोबस नहीं हो सकता 119 बंदोबस नहीं भोसकता तो हम क्या करें पढ़ाई चोड़दो एक सोचोड़ा बढ़ाई छोड़ दो जब तू फीस के लिए पैसे मांगा करता था तो मैंने कभी कहा था कि कहां से लाओं रुपया अब मैं बिमार हूँ दिल का रोगी हूँ ना जाने किस घड़ी मेरी आखे बंद हो जाए अगर मैं इनके लिए कुछ नहीं कर सकता तो लुपड वखाती हूँ यह मेरा कर्स हे तुम पर औ यह कर्द मोच ना इन तीनों को डिग्री दिल्वा करव लागव इस डिग्री के टुकडे करके आप इन तीनों में पांट दीशे सो फंद्रह वत्यंक्न तुन्हीं है तो म्लोगों ने राधा, तुम कली जाकर चंपा के होने वाले ससूर से कह दो, कि उनके हुक्म के मताबिक हम चंपा को भीय तक नहीं पढ़ा सकेंगे तुम पांच मिनिट लेट हो गए सहब, शीतल अभी गई भाईया, आज मैं तुम से मिलने आयो, मुझसे मिलने आयो पहली और आखरी बार एक दुरूरी काम से, काम मुझसे, क्या काम है किसी से कौगे तो नहीं, नहीं, शीतल से भी नहीं न, हरकिस नहीं भाईया, मुझे कुछ रुपया चाहिए, ओ, रुपया चाहिए, आज और अभी अब ही तो नहीं है भारत, लेकिन एक काम करो, तुम अपने घर जाओ, मैं भी आता हूँ, जाओ, लेकिन कितने रुपे चाहिए? भाया कम से कम तीन सो रुपया, तीन सो रुपया, तीन सो रुपया? भारत? भारत, ये लो तीन सो रुपया. थेंक यू. बख्वास बंद. शीतल को तो नहीं बताया न? नहीं, तुम भी अपनी भावी को नहीं बताना, हां? क्यों? अमने आपसे ये थुड़ी पूझा, कि शीतल को क्यों नहीं बताना? समझ गया. थेंक यू. बख्वास बंद, है जब, बंद, अच्छा हुआ मेरा कॉलेज बंद है, वरना 300 की जगहे 500 का बंदोबस करना है, अरे भारत ये क्या कॉलेज है वेजय का, जो आए दिन बंद रहता है, आजकल लड़कों को स्कूल कॉलेज की कोई, हमारे जमाने में स्कूल कॉलेज को मंदिर माना जाता था, तब पढ़ने माला ये जानता था कि इधर पढ़ाई खतम और उधर नौकरी पकी, लेकना आजका स्टूडेंट अंधेरे में है, और नहीं जानता कि बड़ी से बड़ी टिगरी पाने के बाद कि उसे नौकरी मिलेगी यानि, कितनी कड़वी और सच्ची ब ने बरसों की तपस्या के बाद अपना इम्तिहान पास किया, और जब वो टिगरी लेने के लिए सच धच कर, काउन पहन कर हॉल में गया, तो टिगरी मिलते ही उसे फार के भेग दिया, कितना जल चुका होगा, तो उसका क्या गया, नुक्सान उसके माबाप या भाईयों का हुआ होगा, जिन्होंने अपना पेट काट कर उसकी फीज भरी होगा, माब आपने तो उसकी पढ़ाई में 25-25 रुपे लगा दिया होगे, लेकिन उसके तो 20-25 साल चले गया, और जवानी के 25-25 साल की कीमत 25-25 रुपे नहीं होगा, इसे क्या हो गया, ये, सिर्फ इसकी नहीं पिताजी, अन्धकार में भटकता हुए हर नौजवान की आवाज है ये मैं मर गई, लुट गई, क्या हुआ? मेरे गेवर चोरी हो गए, गुम हो गई, खायब हो गई क्या बक्तियो, आवरत का जेवर उसकी इज़त होती है अगर वही लुट गई, तो मैं तुमारे साथ नहीं रह सकता अजीजगाई शपडवाले तुमे मेरे गेवर चोरी हो गए कहीं तुमारे पास नहीं है? अरे ने, क्या बोलती हो, नहीं, मेरे पास नहीं अरे तुमारे और तुमारे साथ बच्चों की किसम जी जी, साथ महीं, आठ बच्चे कितनी बारका है। अच्छा, आठ बच्चों की कसम मेरे पास नहीं है। तु खर सेखते क्या हो, पुला पुलीस लिखा रबट, अरे चोरी करने वाले तेरा सत्या नासो, तु कल का मरता है कंबता है। अगर वो मर गया तो तु विद्वा हो जाएगी। तु क्या जेवर, आप क्या की पात है मुशी जी। अरे मुरक मेरे पास नहीं। मैंने बक्से से निकालकर बैंक में रख दिया है। यू बैंक में रख दिया है। तु नहीं समझती। तु इसमत का दर्वाजा तो खोले से खुलता है विजय। ये लो पाँच हजार। कसम पुरानी दिल्ली की काम पूरा कर दोगे, तो पच्छीस हजार मिलेगा। काम क्या करना होगा। मुद्दत हो गई समझाते हो। तुम्हारे कॉलिज में स्ट्राइक है। कोशिश करो कि सारे कॉलिज बंद हो जाए। वाइस चांसलर का घेराव करवादे। यूनिवस्टी की बिल्डिंग को आग लगवा दो, तो पुरानी दिल्ली की मज़ा आ जाएगा। खलीफा आज का स्टूडन को इचावी से चलने वाला खिलावना नहीं। आज के स्टूडन को किसी भी नाजाइस काम पर राजी करना नामंकिन है। कोशिश करना इंसान का फर्ज है। मैं नहीं जानता फर्ज क्या है। मुझे तो रुप्या चाहिए। इसलिए के तुमारे घर में भूक है। और पुरानी दिल्ली की मेरे घर में भी भूक है। ये रुप्या दिया किसने आपको। उसके घर में भी भूक है। मगर इस गंगा की गंगोत्री कहीं तो है। ये रूपया देने वाला आदमी कहीं तो होगा जिसका गर माल से बढ़ा हुआ है। पुराणी के साथ साथ नहीं दिल्ली की खसम वह कौन सा मुल्क है मैं नहीं जानता। टेकेट माई बॉइ, इस ये इंडिया गेट है ना। बरसों से तो देख रहे हैं आप। आज कुछ बदला बदला सा दिख रहा है। पहले यहां कुछ भी नहीं था और अब ये बंदूक और टोपी। भाया अब इसे अन्नोन सोलजर कहते हैं। कुम नाम सिपाही, मैं समझा नहीं। भाया ये जो तुन लोगों की याद में जलती है, जो देश की रक्षा करते करते शहीद हो गए। और तुन रुपए के लिए शहीद हो गए। भाया, मैं उस देश के बारे में कैसे सोचू जो आ मेरे भाई को रॉकरी तक नहीं दे सकता। जेब से रुपया निकालो। मैं कहता हूँ, निकालो रुपया। भाया, इन रुप़ों से हमारी बहुत सी जरूरत है पुरी हो सकती है। पॉलिज बंद करवाके, वाइस चांसलर का घहराओ करके, उनिवस्टी की बिल्डिंग को आप में गागा। धिकार है तुम जैसे भाई। विजे, भूप से मर जाओ, कोई गम नहीं। लेकन जीओ, इस देश का अच्छा शहरी बन कर जीओ। उस दिन के बाद विजे घर छोड़ कर चला गया। एक खत छोड़ गया मेरे नाम। लिखा था। भाईया, अगर जिन्दगी में आपको शकल दिखाने के लाइक बना तो लौटाओंगा। नहीं तो समझ लीजिएगा कि आपका भटका हुआ भाई अंधकार में खो गया। माही ने भीट गए, ना वो आया और ना ही उसकी ख़बर, पिताची की हालत भी करने लगी। और मा, मा रो रोकर ठक गई, दिन रात भागवान से उसकी वाप्सी की प्राटना करती रहती। और मैं, मैं किसी को कुछ नहीं बता सकता था कि विजय घर से क्यों चला गया, क्यों चला गया। चार साल हो गए, मेरी हर जनम दिन पर यही कह देते हूँ कि जनम दिन मुबारक, कभी कोई प्रेजन्ट नहीं दिया, तोफा नहीं दिया। हरी हो, हरी हो, शीतल, हर साल यही सोचता हूँ के नौकरी मिलेगी, तो तुम्हें तुम्हें अगले जनम दिन पर अगर हीरे की अंगूठी ना दे सका, तो कम से कम सोने की जरूर दूँगा, मगर अपनी किसमत ही कुछ ऐसी है, के नौकरी नहीं मिली, बहुत कुछ मिल गया तो टेलिविजन पर गाने का प्रोग्राम मिल गया, या कोई छोटी मोटी टूइशन मिल गई, खार जाने दो, हाथ लाओ, जनम दिन का तोफा ये स्टेनलेस टील की अंगूठी पसंद है, तोफा पसंद नहीं, जब तुम पसंद हो, तो तुम्हारी हर पसंद पसंद है, आए मरजमा, शेहितल, अंतियो, भगवान की तस्वीर वाली अंगूठी क्यों लाया हूँ, क्यों, अमारे इस रिष्टे का किसी को तो साक्षी होना चाहिए, और फिर भगवान से वढ़के साक्षी और कौन होगा, हाँ, आओ गोपैलो, जब भी मेरा टेलिविजन पर गा से तुमारे प्रोग्राम के बारे में पता लगा लेता हूँ, और फिर आदमकता हूँ, और फिर गाना गा के जो तुम पैसे कमाते हो, उसमें शीजार पांच-दस रुपए मुझे भी मिल जाते हैं और अपनी कड़की दो दिन के लिए दूर रहती है, ओए कड़के, हाँ पहले लड़का था, अब कड़का, इस जिंदगी में ना नोकरी मिली, ना चोकरी, मुझे मिल गई, क्या, चोकरी, नहीं नोकरी, भारत कैसे मैं मोहन एं कंपनी के मालिक, मिस्टर मोहन की परसिनल सेकरटरी, कंखा पूरे साथे साथ सो रुपए, देख आपनी संगूठी का कमाल, हाँ, भारत, हाँ, सच मुझे संगूठी ने कमाल कर दिया, हमारी सारी जिंदगी बदल दी, हाँ, शीतल, नोकरी मुझे, चलो, अब प्रोगां का वक्त हो गया, रेडी, रेडी, भारत, आज ऐसा गीज गाएंगे के दुनिया याद रखेगी, बोला नहीं, ताट, मैं ना भूलूंगा, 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 मैं ना भूलूंगी, मैं ना भूलूँगा मैं ना भूलूँगी मैं ना भूलूँगी मैं ना भूलूँगा इन रस्मों को इन पस्मों को इन रिष्टे नात्तों को मैं ना भूलूँगा मैं ना भूलूँगी मैं ना भूलूँगा मैंनों पूनोंगी चलो जग को भूले चलो जग को भूले खयानों में जूले बहारों मिल्डों ने सितारों को छुबूरे ता तेरी में मान समानू तू दुलहन बन जा मांग से जो दुलहन का रिष्टा मैं ना भूलूंगी मेरे न भूलूंगी मेरे न भूलूंगी हो गोगी हो गांग समय की धारा में मल नहें जानी है जो भड़ी जीनेंगे जो भड़ी जीनेंगे वही रहे जानी है मैं बन जाओं तस आखरी तो जीवन बन जाओं जीवन से सासों का रिष्टा मैं ना भूलूगे मैं ना भूलूगा मैं ना भूलूगे मैं ना भूलूगा मैं ना भूलूगे हुआ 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 है बरसता सावन हो महकता आमन हो कभी दिल दूला हो कभी दिल दूल हर बाद गगन बन कर धूले चलो राहे मोडे कभी दूप जाना है नजर नहीं आना है कहीं पर बस जाएंगे ये दिन कट जाएंगे अरे क्या बात चली बदेखो रात धली ये बाते चलती रहे ये राते घलती रहे मैं मन को मंदिर कर डालू तूपू जन बन का मंदिर से फूजा खा रिष्टा मैं न भूरूंगे मैं न भूरूंगा मैं न भूरूंगी इन रसमों को इन कसमों को इन रिष्टे नातों को मैं न भूरूंगा मैं न भूरूंगी मैं न भूरूंगा मैं न भूरूंगी मैं न भूरूंगी आज अगर आप एक सोर रुपे कमाते हैं तो मुश्किल से आप के हिस्से में तीन या चार रुपे आते हैं बाकी सब तो टैक्स में चला जातब। लेकिन टैक्स में भरा हुआ रूपया कहीं किसी काम तो आता होगा, क्यों? गुस्ताखी माफसत, आज अगर आप कमाते हैं तो टैक्स भी भरते हैं कल अगर आप कमा न सकें, तो क्या ये सरकार आपको खाने को देगी? किसी भले आदमी ने कहा है, ये मत सोचो के देश तुम्हे क्या देता है, सोचो ये, के तुम देश को क्या दे सकते हो. और जब तक हम सब ये नहीं सोचते, हमारा कुछ नहीं हो सकता. आप जा सकते हैं. मिर्शीतल? ये सर्व. पांच बच चुके हैं, आप खाच जा सकते हैं. थैंक यू सर्व. मिर्शीतल? ये सर्व. दस बारा दिन उस देख रहा हूं कि तुम्हारे बास सिर्फ दो जोडे कपडे हैं. सर्व, मैं... कंपनी का स्टाफ क्या खाता है, क्या बहनता है, इससे कंपनी पर हसर परता है. इसलिए मैं चाहूंगा कि कंपनी अकाउंट पर तुम कुछ नए कपडे खरीद दो. सामें खुद अपने... मिर्शीतल, छोड़ी छोड़ी बातों पर पहस करना मनासिद नहीं. गुद नाइट. भावी, तेखुए रंग बिरंगे कपडे. सारी तनक्वा इंधी कप्रों में बरबाद कर दी. भावी, ये कपडे कंपनी से ने ले हैं. क्या? हाँ, ये सब मोहन सहाब का तूफा है. अरे बाव, ये मोहन बावो तो कोई बाग बाग पर हत्मता ही लगते हैं. भावी, वो कितनी अच्छी है, इसका अंदाज़द कोई और नहीं लगा सकता. शीतल. ये सर्णात. ये सर्णात. इस सारी के साथ ये लाल फूल अच्छा लगए. थैंक यू. थैंक यू साथ. भारत, मेरे बालों में फूल देखते हूं? कैसे लगते हैं? फूल तो डाली पे जायदा अच्छे लगते हैं. भारत, तुमें बहुत रूखा पनाता जा रहा है. कभी-कभी सूचती हूं, काश तुम मोहन बाबु होते हैं. तो क्या हो जाता है? तुमेरे सारे सपने पूरे हो जाते हैं. जिन्दकी बस्यूं की लाइनों में लगकर पीछे ना रह जाते हैं. अगर तुम मोहन बाबु होते हैं, तुमेरे बड़ी-बड़ी कारों में वक से तेज भागते हैं. तो इंसान तेज भागते हैं, उन्हें ठोक कर लगती है, फिर वो गिर जाते हैं. फिर वही बात. आयर जाने तो बताओ, कल कौन सा दिन है? कल? मंगल बात. सिर्फ मंगल. और क्या? बूल गई? कल मेरा जनम दिन है. हाँ. हाँ. और ये भी याद है, कि आज से चार साल पहले हमारी पहली मुलाकात, टीवी स्टेशन के पास वाली सेंसिन में हुई थी. और ये भी याद है, कि हम हर साल उसी वक्त पे, उसी जगे पे, उसी डेट को मिलते हैं. हाँ. हाँ. और कल पांच बजे फिर मिलेंगी. कल पांच बजे तक तो तुम्हें मौम साथ रहना है. मैं कल चार बजे छुटी ले लूंगी. हम, पूरे चार बजे. Sir, Sir, चार बज गए और. मैं जानता हूँ चार बजगें, चाय का वक्त हो गया है, और चाय मंगवाएं या ना मंगवाएं यही कहना चाती हूँ लेकिन सब मुझे आज काम इसना पिसी था यह कहना पूली कहा के लाल साडी के साथ आज यह लाल पूल ज्यादा यह अचा लग रहा है आज पांच बजे अमेरिकन कंपनी के डिरेक्टरे साथ मीटिंग है और अगर यह मीटिंग सकस्फफल हुई तो दो चार दे में नुवयर्क जाना हूँ लेकिन सब मुझे जब भी आपको टीवी पर देखती हूँ आपका गाना सुनती हूँ बस पागल से हो जाती हूँ फिर गोपाल से पता चला के इतने बड़े कलाकार को एक नौकरी की जरुवत है मैंने कहा करोड़पती सेख नेकी राम मेरी मुझे में है एक इशारी की जरुवत है के बस नौकरी पकी क्या लेंगे आप जी सोड़े के साथ या पानी के साथ यह थैंक्स मेरा दोस इन बातों में बिलकुल पंडित है पंडित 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 जी पहले मेरा जीवन भी एक जोगन की तरह था बच्पन में मा गंगा जल पिलाय करती थी लेकिन अब अब जिन्दगी को जरुवत हो ने इसकदर निचोट लिया है कि सुभा शुरू होती है तो शराब से और राट ठलती है तो शराब से पैर जाने दो पंडित जी आपकी नौकरी तो बिलकुल पकी है सेट शी काम क्या करते है दिखावे के लिए तो बहुत कुछ है लेकिन अस्प्रियत में सब को उद्मार है सेट नेकी राम सेट नेकी राम तो मुर्ली वाले का पुजारी है उसके सुदर्शन चक्र से अपना चक्र चली जाता है मलिका ये नेकी राम यही वो आदमी है जिनके काम के बारे में तुमने कहा था हम आदमी भरोसे वाले हैं मेरे पेत आज बार्शा तुम्हे मुझ पर भरोसा नहीं है बिलकुल भरोसे के हैं तो फिर इनके नौकरी पकी ना सेट नेकी राम नौकरी नहीं देता हिस्सा देता है चाराने क्योंकि मेरे काम में थोड़ा जोक्रम है फुला खत्रा है आज इन कोरे कागजात पर दस्तर कर दो और कल से काम शुरू पंडी जी तुम साइं नहीं करोगे शायद मैं ऐसा वैसा काम ना कर सुकूँ सेट नेकी राम ना ऐसा वैसा काम खुद करता है ना किससे करवाता है वो तो मलकाय नेकी राम ने तुम्वारे बारे में कहा तो हमने कहा कि ठीक है खैरजी, गोली मारो कोरे कागजों को अगर मलकाय नेकी राम कभिह हमारी बगल अकर मचले तो उस कोनें बैटकर कोई गीत छेड देना मैं बाजारी गीत नहीं जो हर कोठे पे काया जाओं ओ नो, वह तो चला किया देंद आई बस नहीं आई आजाएगी आजाएगी तो मुझे चाहते है शीतल मैंने तो करी खाब में भी नहीं सोचा था कि इतनी जरूरी बात का इतनी जल्दी फैसला हो जाएगा यह तो जट मंगनी पग्वया वाली बात हो गई शीतल चलो घर जाकर यह खुश्कावरी मां को सुनाएग लगता है बस आई मुझे लगता है बस कही ओ हो कर नानी की सोबर माफी मांग चुकी मगर एक तुम हो की कुछ बोलती ही नहीं अच्छा बाबा मत बोलो मैं ही बोलती हूँ इसलिए कि मैं बहुत खुश हूँ बहुत खुश हूँ तूचो क्यों कोई चट मंगनी पट्प्यावाली बात हो गई बिल्कुल कल बात बनी आज अमेरिका जाने का पक्ता हो गया है ना खुश खबरी शीतल जब वह बिल्डिंग बन जायना तो वह उन साब से कहना उसे खरीद दे तो तुमने कल नाने के लिए माफ नहीं किया जितना बड़ा दफतर उतने बड़े काम मुझे याद आगया मुझे भी बड़े काम करने है पासपोर्ट ओफिस जाना है पासपोर्ट हाँ इधर पासपोर्ट बना उधर हवाई जहाँ जुड़ा शीतल मोहन बाबू के साथ था मैरिका चली गई और मुझे लगने लगा ऐसे थीरे थीरे वह मेरी जिंदगी से दूर होती जा रही आप आप ए तुलसी तुम्हें दिखाए नहीं देता अरे बाबू सुना है अंधों के आश्रों में भी काम करके खाना पड़ता है ने तो कसम से मैं कह देती कि मैं अंधी हूँ मुझे कुछ नहीं दिखा देता सूरदास में इन कपड़ों का क्या होगा जिने गंदा कर दिया उत्तर दो। दो दूंगी सोच समर्ज के बात क्या करणी औरे बाबू घर सोचने लगोंगी तो काम कौन करेगा और काम नही करोंगी तो मुफ्त में मतुरी कान देगा बहुत सोजती हूँ मैं कहां बोलती हूँ बाबू अगर भूले भटके बोल भी लेती हूँ तो यही समझ कर कि तुलसी बोल ले, बोल ले अभी वाक्त है नाजने बोलने पर भी कब रशन लग चाए बबबू, रशन की बाद से मुझे याद आया मुझे भी रैशन लाना है, मैं जाओ, मैं गही हो रहे हुआ हुआ जब जब यह बूला आता है तुलसी उसे देखकर कुछ दर सी जाती है और फिर कोई ना कोई बहाना लगा कर उसके पीछे चली जाती है, जैसा क्यों? साधी, एक एक आदमी की सो सो कहानियात तो सो सो अपसाने, किस किस कि सोचोगे तो किस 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 होगे? मुनिन जी, आप जरा सिमन्ट की बोरियों की गिंती करवा लिजेगा ए तुलसी, तुम्हे दिखाई नहीं देता? बाबु दिखता तो है, मगर क्या करूँ, मेरी मित्ती जब गिरती है, तो आप क्यों पर ही गिरती है इसके पहले जो बाबु था न, उसको पर कभी नहीं गिरी तुलसी, तुझे कुछ राशनवाशन लाना होगा अरे वा, क्या बाबु हो, मैंने मांगी न, तुमने छुट्टी दे दी, बस बाबु मैं गेई आराई, ले पकड अले मुन्हा, क्या हुआ मेरे बेटे को, बस बस, बाबा, आज तुछ पीसे बुखार नहीं चड़ा, फिर को रो रहा है कुछ समझ में नहीं आता बेटे बच बच, नहीं लोते, नहीं लोते कुल्सी, हाँ बाप कॉन है किसका, मेरा नहीं, उस बच्चे का मैं जानती थी, बाबु, कल तुम मेरा पीछा कर रहे थे मेरी बाब का जवाब नहीं दिया किस बाब का बाप कौन है यह पूछने की हिम्मत तो मेरे बाप ने भी नहीं की बाप इसलिए नहीं पूछता कि वो बाप है तुमने ठीक कहां बाबू, कौन बाब अपनी बेडी से उसके बाप का हिसाब पुछता है पर बाबू, तुमी पहले आदमी हो जिसने पूछने का कश्च तो क्या है तो बताओ बाबू, तुलसी दास की रामायन में राम भी है, सिता भी है पर इस तुलसी की रामायन में ना राम है ना सिता है, स्रिफ रावन ही रावन है इसलिए तो कहते हो, जा करोगे सुनकर, बस इतना ही जान लो, मेरे बेटे के बाप है, रोटी, कपड़ा और मकारा मैं, मैं समझा नहीं बाबू, वो जो बाबा आता है न, वो मेरा बाप है, तक्टरी में काम करता था एक दिन मर्शिन में फस कर, तांगे कट गी तक्टरी वालों ने बहुत खर्चा किया इलाज पर, यूनियन वालों ने जी जान से मदद की और, और जिस महलों में हम लोग रहते थे न, उन्होंने भी बड़ी धरस बढ़ाई तर कब तक, कितने दीन एक दिनों महला छूटके, हम लोग इस पस्ती में आगे, जो कुछ थोड़ा बहुत पास था, वो भी खतम हो गये अमरी हालत पर तरस खाकर, दुकानदार ने उधार देना शुरू कर दिया और बाबू, जिस कागस पर अपना हिसाब था न, वो भी एक दिन भर गया दुकानदार ने उधार देना बंद कर दिया पांस दिन से पेट में अनाज के खताना थक भी नहीं गया बाबा को बुखार था, मैं हिम्मत हार गई जब भीक मागने के लिए इस दुकानदार के पास पहुंची लाला मुझ पर तरस खाओ पास दिन से अनाज का एक गाना नहीं गया पेट में मेरा बापू, मेरा बापू से भूकाई नहीं, बीमार भी है अगर उसे घाने को कुछ न मिला, तो दम तोड़ देगा लाला, मैं तुम्हारी पाउ परती हूँ, मुझे दो मुठी आराज देदो मैं चितना जली हो से के तुम्हारा हिसाब चुका दूँगी मेरे जोंपने के किराय का क्या सोचा यह किसी का क्या सोचे की, किसे अपने ही तन का होश नहीं देखो, देखो, तार-तार हो गए है कपड़े तेरा बाप बीमार है न? हाँ जा गोधाम के अंदर, भदले ठेलिये नाच से, जा आपने दर्वाचे क्यों बंद कर दिया? अरी, जनता को हम बोल चुके हैं कि राशन की दुकान में राशन का माल नहीं अगर जनता को यह पता लग जाए कि गोधाम में माल भरा पड़ा है तो जनता मेरी खाल उधेड़ देगी उलसी, आटा तु यहां से भर ले और वो सामने मेरी कपड़े की दुकान है अपनी पसंद का कपड़ा लेती जाना तुम शुप रहो जी, जा तुलसी, जा जाओ, भर लो जोली जितना आटा चाहिए पहले पैसा, फिर आटा लाला, लाला मेरे पास कुछ नहीं है अरे तु तक साल है, तक साल करो मत, सेट दयाराम तुमको इस जोदाम का मालिक बना दे और मैं ध्वंपड़ा तेरे बाप के नाम लेदूँगा और मैं तुझे इतना कपना देदूँगा, कपना कपना हो जाएगी मुझे कुछ नहीं चाहिए, लाला मुझे जाने दो, लाला मुझे जाने दो, मुझे कुछ नहीं चाहिए तीन महीने का किराया लेना और बस मेरी आवाज अनाज से दब की पूरानी चोली उतर गई, ये दाग दरतामन पर नहा जोरा सच गया क्यों बाबू, है नानो खिरा माया ना जिसमी राम, ना सीथा, स्रिफ रावन नी रावन है तुरसी जी, राम राम जै सीथा राम ये जग्गू, इजद के चकर में तो इजद लुट गई थी अपनी, लेकिन आज मैं चिला सकती हूँ उस दिन तुम लोगोंने नोचा था मुझे, आज मैं तुम्हारा मून नोच सकती हूँ समझे गोलगपे तुलसी, तू आज बचके नहीं जा सकती अरे जा जाल, ले आ इसे छोड़ दो इसे आप की तारी इस वक्त अपना बाग समझ और बाबू, उन तिन रावने में से एक रावन ये है, मकान वाला मैं कहता हूँ छोड़ दो इसे मैं कहता हूँ चले जाओ यहां से अगर ना गया तो तो कता हूँ contraर Maine कर दोड़ पेच्ए कर, दोड़ पाप चर tightening, बाफ मेच्ए कर! मौल, मेरे मामे, मौल मौल, मौल, गुलगपते बुच, बुच बुच छोड़ दे, जगू, जगू नहीं जगू नहीं, मैं के तू नहीं जगू जगू जब बुच जगू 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 तो नहीं प्रहा बालती जगू तरी वा गुरू जगू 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 अगर तुम नहाती तु नहाचाने बाबू का क्या होता और अगर बाबू ना होता तो यह लोग मुझे नानक नाम चलती कला तेरे पाने सरवद्दा पला बाबू बाबू, मैं सच कहते हूं अगर उस दिए तुम जएसको अगा होता तो इस तुसी की रामन में भी एक राम होता तुस्य, हम कहा मुलूम नहीं कि तुरी रमाण्य में पनखीर रामाश मिली पर किसवा, गूरू दी अज तुरी रमाण में अनमान जुनूर आ गया है अगर किसी भी रावण कर साया तेरे पपड़े आना, अब उसकी गर्दन को वड़ देगा, काट देगा, उसकी लंगाय को जाद देगा, कुसम वा गुरूदी येलो आटा येलो पैसे अले रहने तु तुसी रानी, फुर्सक में आ जाना क्या? आइस्ता बोलो क्या हो? एक बार फिर आ जाना, मुह मांगे दान दूँगा दोगे? हाँ, राम कसम अरे एक बार तुम मांगे तुदेख तोला बरस की लड़की को औरत बनाने वाले? क्या तुम मुझे फिर से लड़की बना सकते हो? अरे तुलसी रानी भगवान भी कली से फूल बनाता है फूल से कली तो वो भी नहीं बना सकता अरे भगवान तो इंसान के साथ साथ तुम जैसे शैतान भी बनाता है यह लो आटे के पैसे और पहले की दो बाकी रहेगे दस बस अरे वो मुच्छे वाले कपड़ा गर्ज गर्ज फाते हैं और जबान मील भर निकल रखी है सुना है तुने अपनी बेटी को शादी शुदा नहीं अपनी कुमारी बेटी को चौथी बार मा बढ़ने से बचा लिया क्या बखती हो अरे लाला तुमारी गंधी मैली और लूटी हुई इजद के थान जी धोभी गड़ पर धूलते हैं न मैंने भी अपने बेटे को वही पर जनम दिया था इसी डॉक्तरानी के पास अपनी बेचिक को मान नहीं पनने देना दूसरों की बेचियों को मा बनाते जाओ इसमें तुम्हरे बेटे के लिए खिलो नहीं जलो बबू मैंने तो सोचा था, तुम रात भर मेरी गंधी जिन्दगी के बारे में सोचोगे, और सुबह मुझसे बात भी करना पसद नहीं करोगे, लेकिन तुमने तो कमाल कर दिया तुलसी अगर तुमने ऐसा सोचा तो तुमने जिन्दगी पर कलंग लग जाना, उससे दुनिया दूर भगती है, और मैं, बाबु मेरी जिन्दगी सिफ कलंगी नहीं, ग्रहन है ग्रहन तुलसी मेरी मजदूर साथी, लोग कहते हैं, जब ग्रहन लगे न तो जिस चीज में दो पत्ते तुलसी के डॉलदो, उससे ग्रहन नहीं लगता तुलसी, two- ź तुलसी तो औरों को ग्रहन से बचाती है, तो तुलसी को ग्रहन कैसे लगते लगा बाबू, मेरी तारीफ मत करूँ, मैं ग्रू पढ़ूगी अरे रोहें तेरे दुश्मन बाबा, हाँ बेटी वो अपना बाबू है ना, बहुत ही अच्छा है हाँ बेटी, वो बाबू बहुत अच्छा है तेरी बड़ी तारीफ करता है, तुझे चुट्टी भिगे देता है मुन्ने के लिए खिलोने भिलाया मगर बेटी, तु इस लायक नहीं है जो किसी के बारे में ज्यादा सोचने रगी न जाने उसके हमदर्भी में क्या बात चुपा है बाबा, अगर उस इन जगू के आदमियों के चाकु सेकुट चल गए होते तो क्या होता बाबू का ओ? वो मर सकता था तो? जो आदमी किसी के लिए बंडी को तयार हो जाए उसके हमदर्थ में पाप कैसे हो सकता बाबा? तो ठीक कहती है बेटी लेकिन बाबू आसमान वाले लोग हैं हमारा तो धर्ती पर भी ठीकाना नहीं इसलिए कहता हूं बेटी तो बाबू के बारे में सोचना बिलकुल बंड करते मैं कौन सा जान बुच का सोचती हूं? यह सोच जान बुच का मुझे सोच में टाल दीती है पर तुम भी ठीक कहते हो बाबू के बारे में नहीं सोचनगी नहीं सोचनगी बिलकुल नहीं सोचनगी बाबा हाँ बाबू ने एक खिरो ने कितनी पैसन देले होंगे फिर बाबू की बाद नहीं करूंगी नहीं करूंगी पर चारते हो बाबा बाबु कह रहा था इजसरी यार की जुदाई माम गई कितन , मैंगाई आपय कुछंचा तो महाएँ Nikki गांव गैज्ट कुछी बच्चा तो महगाई गैज्ट हमें आमति लड़ाएं मार गई दूसरी यार ते जगाईं मार गई थी सरी हमेशा कि तनहाई मार गई जोकि मैं अपिए कुदा कि खुदाई मार गए, बाके कुछ बता था महंगाई मार गए, महंगाई मार गए तबीयत ठीक थी और दिल नहीं तबीयत ठीक थी और दिल भी बेकरार मुखा ये तब की बात है जब किसी से प्यार ना था जब से प्रीत सपनों में सबाई मार गए, मन के मीख दर्ध के जहराई मार गए बाके कुछ बता था महंगाई मार गए, मन के मार गए कैसे वाक में हाई हाई कैसे वाक में कैसे वाक में हाई कैसे वाक में आके दिल को दिल की लगी बिमारी कैसे वाक में कैसे वाक में आके दिल को दिल की लगी बिमारी महंगाई के बार में हो गई महंगी याक यारी कैस रास में दिल की लगी दिल को जब लगाई मार गई दिल लगी जो प्यार की दोहाई मार गई दिल की बात दुनिया को बताई मार गई और दिल की बात दिल में जो छुपाई मार गई बाकी कुछी बचा तो मिल्गाई मार दे, मिल्गाई मार दे पहले मुठी विच पैसे लेकर पहले मुठी में पैसे लेकर थेला भर शक्कर लाते थे अब थेले में पैसे जाते रहें मुठी में शक्कर आती रहें आए महंगाई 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 दुहाई है दुहाई है दुहाई है तुह कहां से आई तुझे क्यों मौत ना आई हाई महंगाई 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 शक्कर में ये आते की मिलाई मार गई कोडर वाले दुद्द मलाई मार गई राशन वाली लैन की लंबाई मार गई जन का जोती की चलाई मार गई बागी कुछ बचे आँ महंगाई मार गई पर बागी कुछ बचा तो महंगाई मार गई महंगाई मार गई गरीब को तो बच्चे की पढ़ाई मार गई बेटी की शादी और सदाई मार गई किसी को तो रोटी की कमाई मार गई कपड़े की किसी को सिलाई मार गई किसी को तो रोटी की कमाई मार गई कपड़े की किसी को सलाई मार गई ओ किसी को मकान की बनवाई मार गई जीवन बेबस्तिन निशान दोटी कपड़ा और मकान दोटी कपड़ा और मकान तूंड तूंड के हरे सान जो सची सची बोला तो सचाही मार गई सचाही मार गई और बाकी कुछी बचा तो मेंगाई मार गई और बाकी कुछी बचा तो मेंगाई मार गई मेंगाई मार गई सब लोग ध्यान से सुनो, आज से काम बंग किया जाता है सेट जी कहते हैं सरकार ने जाहिद आज पे सीलिंग लगाने का सोच लिया है इसलिए फिल हाल बिल्डिंग का काम बंग किया जाता है आप सब लोग कल लाकर अपना अपना इसाब लेते जाना देखो पुनिम जी ये रही इस कम्पनी की टोपी और चश्मा और बाकी कुछ बचया महिंगाई मार गई क्या और नहीं तो क्या अगर तुम मुझे रुपया नहीं दोगे तो मुझे अपने लड़के की कीमत कहीं और से वसूर करना होगे मुझे दामाद खरीदना है लेकिन दामाद तो कन्यादान से मिलता है मिला करता था अब खरीदा जाता है और तुम्हें भी दामाद खरीदना होगा लेकिन मेरी मजबूरी तो समझो मैं भी मजबूर हूँ लेकिन पुराने तालुकात को नजर में रखते हुए मैं तुम्हे आट दस दिन की मुलह देता हूँ, ताकर तुम बाद में ये न कह सको, कि राम चंद जबान देके पड़ गया। आट दस दिन क्यों आप अभी सुन लीजिए। शाबाश बेटे, ये हुई न बाद। तुम्हारे जैसे भाई के होते हुए, ये कैसे हो सकता है कि सिर्फ 20,000 रुपए के लिए बहन का रिष्टा तूट जाए। भाड में गया ऐसा रिष्टा में पिदाजी, जो राशन वाले का उधार चुकता नहीं कर सकते हैं, जिन्होंने दो साल से इस मकान का किराया नहीं दिया, वो इन्हें 20,000 रुपए कहां से देंगे। मात जल्दी हिसाब होगी। रामचन, भारत नादान है, इसकी बात छोड़ दो, मुझे आट-दस दिन की महलत दो। इनसे आज ही कह दीजिए, कि कर दें ये अपना बेटा निलाम और कमालें 20,000 रुपया, चंपा की किसमत में होगा तो उसे प्रकाश से अच्छा लड़का मिल जाएगा। प्रकाश से अच्छा तो क्या, अब तो प्रकाश भी नसीब नहीं होगा। ऐसा मत कहो, ऐसा मत कहो, मुझ पे तरस खाओ, रामचन। मेरे पिताजी ने कितने चाओ से ये रिष्टा माना था। वो कितने खुश थे, चंपा रामचन के घर जा रही है। मैं कुछ भी करूँगा। मैं तुम्हें 20,000 रुपय दूँगा। मैं बचन देता हूँ, रामचन। मेरे वापस आने पे आप खुश नहीं। खुश तो मैं बहुत हूँ, बहन। लेकिन ये क्या, मुझे आने की ख़बर नहीं दूए। नहीं सहीं। मगर भारत को न चिथी, न तार। मैंने, मैंने इसकी जरूरत नहीं समझी। भारत भाया, ये सब लो कहा गया। आपके पिता जी की तब्यद बहुत खराब थी। उन्हें हस्पताल ले गए हैं। इर्विन हस्पताल। मिस्टर भारत, अगर ये इंजेक्शन और दवाईयां आप जल्दी से ले आएं। तो मुम्किन है हम इने बचा सके। जी। ऐसी है। अंदुबस्त हो जाएगा। क्या बात है तुलसी, इतनी रात गया अंजगाया। अपने बाबू को आपका घर मालू नहीं था। क्या बात है भारत। निम जी, मुझे कुछ रुपया चाहिए। भई, हिसाब तो गल सुबह ही होगा। हिसाब की बात नहीं हो निम जी। मैं मुसीबत में हूँ। मेरे पिता जी बहुत सख्त बिमार हैं। मदद कर दीजिए, जिंदगी बरहाइसान मंद रहा। राम कसम भारत, अगर मेरे पास कुछ भी होता, तो तुम्हारी मदद करने में एक पल की देर नहीं करता। अच्छा है, चाह। सच बोल रहे हैं। राम कसम। राम की जिम। बाबू, ये बाबू लोगों के पस दवाई के लिए भी पैसा नहीं। सवाल दो पांच रुपए का नहीं तुलसी, सवाल दो पांच सो रुपाउं का है। तो आप क्या करोगे। आखरी उमीद मुनीम जी से थी, उन्होंने भी इंकार कर दिया। बाबू, तुम्हे ही थेरो, मैं अब भी आई। तुलसी। बस, दो मिनिट के चुटी मैं गई और आई। तुलसी। बाबू, तुम्हे उन खिलोनों की कसम जो तुम मेरे बेटी के लिए लाए थे। मेरे इंतिजर करना। तुलसी। तुने आकर मेरे घर का दर्वाजा खचचाया, मेरी तो किसमत खुल गई। बोल, क्या सेवा करूँ। लाला, तुने कहा था ना, एक बाद फिस से आजा तुलसी। मुह मां के दाम दूगा। ले, तुलसी आगे। बोल, सेवा में क्या हरपन करूँ। साथ सो रुपे। साथ सो रुपे। साथ सो रुपे। हाँ, लाला। पुस्तिन तुम तिनों ने मिलकर मेरी कीमत लगई थी। आज मैं अपना सौदा खुद करने आया हूँ। जल्दी से दे लाला, वरना कपड़े वाले के पास चली जाओंगी। वो तो हजार भी देतेगा। किस मन्हूज का जिक्र कर रही है, दुकान पर आजा। पहले रुपे। दे दूँगा, जल्दी क्या है। जल्दी है लाला, तु देता है के मैं जाओं। तुलसी, कहीं ऐसा नहो कि तु साथ सो रुपे लेकर रफुचक्तर हो जाए। लाला, तुलसी जबान की पक्की है। और जानते हो, तुम्हारी आउलाद को मजदुरी करके पालती हूँ। और यही नहीं, तुम लोगों का पुराना हिसाब भी चुकता करे। अरी पुराने हिसाब को छोड़। जल्दी से देते, लाला, मैं गी हो रही। अच्छा, दुखान पर आजाना है। ले यह साथ सो रुपे। तुलसी! तुम्हारा गला इसलिए नहीं घोंड सकता, कि इस पाप में बलिदान है। तुलसी, अपनी हिज़त बेच कर तुम मेरी मदद करना चाहती है। बाबु, इज़त तो पहले इन्होंने डूट ले थी। आज तो बेहिज़ती का सौदा करे थी। लालाला। तुलसी! मैं जानती हूँ बाबु, तुलसी इस लायक नहीं है कि तेरी रामयन का कागज़ भी बन सके। मगर, मगर तेरी मजदूर साथी तो हूँ। मेरी मजदूर साथी, मजदूरी कर, और खा अपने मजदूर साथी की सौगन, कि आज के बाद तु कभी किसी के लिए अपना सौदा नहीं करे गए। खा तुलसी. और सवाज के कलंक इससे पहले कि मैं तेरा मुझ तोड़ू दफ़ा हो जा दफ़ा हो जा बगर बाबू तुमारा बाप बिमार है इसी अपनी किस्मत बिमार है तुघर जा मैं अपना बंदोबस्त कर लूगा ये रही आपकी दवाईया और ये रहा बिल । C25 रुपए तो फिर पच्चीस रुपए की दवाईशो भाई मेरा क्यों बरबाद किया देखिये अफैरे अफ़ी पिता जी भुनसवा सखशाहका बिमार हैं कल में हिसाब चुकता करके ये डिगरी वापस ले जाओंगा डिगरी? ए दोस्त, नौकरी मिले तो डिगरी डिगरी, नहीं तो बिगडी बिगडी मैं जानता हूँ का तुम असली चहरा और असली मजबूरी लेकर आये हो लेकिन मैं भी मुझबूर हूँ, क्योंकि ये दुकान मेरी नहीं, एक्स्क्यूज मी हेलो, चुकल कैमेस वाज दुवाज एए, क्यारो, चार, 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 पुझा, पुझा वाणा तुझा भारत भारत बस एक चोरी करना बाकी रह गया था पिताजी कैसे हैं तुम्हारी जमानत कल सुबह होगी और पिर केस भी खतम हो जाएगा चलो नहीं, मैं मैं खुद ही चला जाओंगा सुनो जहां आज जाना है तुम्हें वहां मैं ही लेकर जा सकती हूँ बाप पीमारी में तलपता रहा और जिदी बेटा डिगरी जेब में लिए बेकार भूलता रहा और भाईया आखरी सांसों में जब बाप को पता चला कि उसका बेटा चोरी करते हुए पकला गया तो उसने दम थोब दिया ऐसी आउलाद से तो ना होना अच्छा है लोग ठीक ही तो कह रहे हैं पताजी और आप भी ठीक ही कहा करते थे यह डिगरी कर्ज है मुझ प्याद का मैंना तो इसे चुका पाया और नहीं चुका पाँगा साब अपना कर्ज वापस ले लिजी पताजी जिस इंसान ने नौकरी की आखरी उमीद को भाड़ के चला दिया उसका जिंदगी में कुछ नहीं हो सकता सर यह नोटिस मुझी नौकरी से निकाला जा रहा है ऐसा क्यों दफ्तर में उसे ही रखा जाता है जो दफ्तर के लिए ठीक हो तो क्या तो क्या सर मैं दफ्तर के लिए ठीक नहीं छोड़ी बादों पर ज्यादा भहस करना मुनासिब नहीं तुम जा सकते आप? हाँ, मैं मोहन की मा हूँ आप शीतल के भाईया और भाभी है जी आप सुनेंगे अपनी बहन के करतू इसने अमरीका में क्या क्या किया क्या किया इसने इसने हम मा बेटे का दिल जीत लिया जी? और मैने अपने बेटे को खुम किया दफतर पहुंचते ही शीतल को नौकरी से निकालते। जिस लड़के को मैंने अपनी बहु बनाने का फैसला किया। वो मेरे पेटे के दफतर में नौकरी करे। रहाम रहा। शीतल, इसलिए तो मैंने तुमसे कहा था कि ओफिस में उसे रखा जाता है जो ओफिस के लिए ठीक हो। ठीकी गातना में। महुंच साब अब आई साब, अब आप यह मत कहिएगा कि कहां राजा भोज, कहां गंगुतियली। आपके बहन में जो गुन है, पूछे मां। कहिए, यह रिष्टा मंजूर है। यह आप शीतल से पूछ लीजी है। जब पूछने पर मेरे बेटे ने मना नहीं किया, तो यह क्यों करने लिए। बोलो बेटी। अगर आप लोग इजासत दें, तो मैं शीतल से अकेले में बात कर लूँ। क्यों, शीतल? हाँ, हाँ, आईए। शीतल, मैं उस दफ्टर का मालिक हूं जह तुम काम करती हूं। इस दबाव से दबकर शादी के लिए हाँ मत कहना। शादी प्याद जिन्दगी का सौधा है। और जिन्दगी एतनी सस्ती चीज नहीं है, जो कि सिर्फ नौक्री के हाथों पिक जाए। क्या तूटा? जी, कुछ खास नहीं। फिर भी अगर मन ना माने, तो कोई बात नहीं। दफ्तर में तुम्हारी इज़त और भी बढ़ जाएगी। आज़े। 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 तुम किस विचार के समंदर में डूक गई। सार। जो इनसान चोटी-चोटी खोशी को ढूंता हो, उसके सामने खोशी का भंडार खुल जाए। तो उसे यकीन नहीं आता। वो फिर बहुत से समंदर में डूक जाता है। सार। आपने मुझे इस लाइक समझा, यह मेरे खोश किसमती है। देखा। बहुत बड़ी मोटर में आये थे। छोटी मोटर की नीची आने वाला शायद बज भी जाए। बड़ी मोटर उसे कुचल डालती है। सीतल, यह क्या किया तुमें। जो कुछ किया ठीक किया। भारत गरीब है। इसलिए उसका साथ छोड़ दिया। भाईया। कल अगर मोहन बाबू से भी कोई अमीर आदमी आ जाए, तो क्या मोहन बाबू कभी साथ छोड़ दोगी। भाईया, मैं आपकी बहन हूँ, और बहन की खुशी से जला नहीं करते। मैं जला या नहीं जला, यह मैं नहीं जानता। लेकिन भारत को राख कर दिया तुमने। भाईया, मैं कब तक देखती रहती कि कब उसे नौकरी मिलेगी, कब वो कमाएगा, कब जिंदगी में सुक देगा। भाईया, जो आदमी चोरी करके भागते हुए पकड़ा जाए, वो जिंदगी भर भागता रहता है। मैं हैकर गरीबी के हो गए हो। मैंने मोहन बाबू के साथ दुनिया देखी है, और आज जिंदगी में पहली बार जिंदा रहने का मौका मिला है। यह तो बहुत पहले हो जाना चाहिए था। भाईया, जाओ तुम्हें मोहन बाबू के घर जाना आए। नहीं भारत, मैं नहीं जाओगा। भाईया, तुम शीतल के बड़े भाई हो। और बड़ा भाई, पेता समान होता है। तुम्हें मेरी सौगन जाओ भाईया, भारत, तुम बेगर जाओ। तुम्हें मैं कुछ दूसर प्रोग्रम रिस्ट कर लेंगा। नहीं सिकंदर नहीं। मैं जानता हूँ, कि ये दुनिया आसेगी, कि बाब के चिता की राख भी ठंडी नहीं हुई, और पेटे ने गाना शुरू कर दिया। लेकर ये दुनिया ये नहीं जानती, कि उसी बाब के अनंतिन संसकार की सारी रस्में पूरी करने के लिए, मेरे पास भूटी कौडी भी नहीं। तीवी पे गांगा, कुछ रुपया तो मिलेगा, कुछ भाग तो बुझेगी। बेटे, एक अंगुपी को छोड़कर, सगाई की सब रस्में पूरी हो गई। ये ले, शीतल को पहना दे। अरे, हाउसफोन? जी, जी ये, ये तो मामली सेंगुठी है, अभी उतार देते हूं। जी, जी कौन? अंगुटी, मुली में तो कर्वादी जी? रहनी बहगवान की है, अफिर अंगुटी की दो बात है, बाई हाथ में नहीन, तो दाई हाथ में, लावदाई हाथ प्रुबूज नहीं। जाब रोगजने! प्राइब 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 सोदीघ अुल स्वेद व्राइब स्वेड़ हमारे विशी संगीत का इक्रम में प्रस्तुत है गीत गया कलकार हैं भायरे बस और नहीं रम के प्याले और नहीं दिल में जगा नहीं बाकी रोक नजर अपनी साकी और नहीं बस और नहीं रम के प्याले और नहीं और नहीं बस और नहीं सपने नहीं यहां तेरे सपने नहीं यहां तेरे सचाई का मोल नहीं चुप हो जा कुछ बोल नहीं प्यार प्रीत चिलाएगा तो अपना गला गवाएगा पत्थर रख ले सीने पर रसमे खाले जीने पर गार नहीं पर वानों पर और नहीं आसु आसु ढ़लते हैं अंकारों पर चलते हैं तो और नहीं बस और नहीं प्युकिरान रिम्टा प्रेट सिकत्व बा कि अपना नहीं प्युचिरान इस ओएभी पर दो जगला प्युचिरान ओू कि प्रहाएग उस प्यू प्यूटान का बात्रा का पर भी टूप आउच, मैं गिर गई दुखों को चुनता है हम दर्दी का फूर हुई नेकी चक ना चूर हुई जी करता बस खो जाओं कफन ओड़ कर सो जाओं कफन ओड़ कर सो जाओं दौर नहीं ये दौर नहीं इनसानों का दौर नहीं फरज यहां पर फरजी है असली तो खुद गरजी है तो और नहीं बस और नहीं रम के प्याले और नहीं और नहीं बस यार नहीं बीमार हो गई दुनिया बेकार हो गई दुनिया मरने लगी शरम अब तो बिकने लगे सुनम अब तो ये रात है नजारों की वैरों के साथ यारों की तो जी है बिगाड दू सारी दुनिया उजार दू सारी दुनिया उजार दू सारी जी जोर नहीं है जोर नहीं दिल पे किसी का जोर नहीं कोई आग मचल जाए सारा आलम जल जाए तो और नहीं बस और नहीं उनके प्याले और नहीं वाह वाह जब कोई दिल जला गी छेड़ता है तो दिलों में आग लगा देता है और वो क्या शेर था तो जी है बिगाड़ दू सारी दुनिया उजाड़ दू सारी हुरा श्जाड़ नहीं ओ नही बस ओ नही गम के प्याले ओ नही कर दो को और हो चैटाश याई कर दो को औरना झाले उना उना झाले ओिए हो प्याले बस ओ नही बसो जाए दो औरीगा सिर्ण भीकार फ्रकार कार उना खिर्लाश जिंड़ को को अजूदे हैं वीजली का बिल नहीं दिया, विजली वाले आये और कनेक्शन काट दिया जिस जिस का बिल अदा नहीं किया, उसी ने कनेक्शन काट दिया थार है? रामचन जी ने चिट्थी बीजवाई है पढ़ना तो क्या लिखा है? क्या लिखा? क्या करोगी सुनके माँ? सब खरी ये तो है चमपा के होने वले ससुर ने लिखा है कि अगर एक महिने के अंदर उन्हें रुपया ना दिया तो फिर दोश उनका ना होगा लानत भेजो ऐसे रिष्टे पर इन्हें ऐसा खत लिखते भी शर्म नहीं आई देखो भाहिया, ना तो चमपा कॉलेज जाएगी और ना ही मुझे दिलेगी हम लोग मेरे मजदूरी करके अपना खर चलाएगे दीपक, जब तक इस घर में मैं सिर्फ एक बेटा था ना मैं भी तेरी तेरे बगावत की भात ही किया करता था अब नहीं कर सकता दीपक, तुम ही ने तुम ही ने बताया ना के पिताजी के आखरी शब यही थे कि अगर चमपा का ये रिष्टा तूट गया तो उनकी आत्मा को सुख नहीं मिलेगा जीते जी नहीं मिला करने के बाद तो मिलना चाहिए भाईया अब तक सारा बुझा आपने अपने कंधों पे लादा अब नहीं क्यों अब मेरे कंधे कमजोर हो गएं क्या अगले इनमें इतनी ताकत है कि तुम्हें तुम्हारी डिकरी के लिए इंदाहन का दाख्रा दे सकूँ इन कंधों में इतनी ताकत है मैं चंपा के हाथ पिले कर सकूँ सब कुछ वैसी होगा जैसे पिताजी चाहते थी मा मुझे काम के सिल्सले में किसी से मिलना है अभी गया और अभी आया सेड़ जी कोई भी ऐसा काम कोई भी ऐसा काम इससे मुझे एक महीने के अंदर भैन की शादी के लिए बीस सजा रुपया भाई के इमताहन का दाखला मिल सके मैं वो काम करने के लिए तैयार हूं तो इन कोरे कागजाद पर दस्तफत कर दो अच्छा हूँ तुमने अपना रास्ता बदल दिया पढ़न देती जी अभे ना तुमने दिने एक दम फिर जाएंगे तुम तुम देखते ही देखते अमीर बज जाओगे बूनने के लिए गाड़ी मुर्ली वाले का पुजारी हूँ उसके सुधर्शन चक्र से अपना चक्र चली जाता है अगर किसी दिन ये चक्र ने चला तो असंपुरानी दिल्ली के क्या कह रही है आप नहीं नहीं जिस्ट फर्स करो कि इस गंजे मिस्टर कमलदीप और इनके साथी चवनाज और कपड़ा खोदा मुँ में दबा के भाव बढ़ा देते हैं मिस्टर क्या राजन ये और इनके कुछ तीन हजार साथी सिमेंट और लुहा ब्लैक में बेचके नफ़ा कमाते हैं फर्स करो कि अगर ये सब पकड़े जाएं तो अगर सरकार को ये पता चले कि आप और आप के दूसरे साथी जनता को दुखी करके सरकार को खतम करने के लिए दूसरे मुल्क से पैसा भी लेते हैं तो पुरानी के साथ साथ नई दिल्ली के कसम भाशी पक्ति दर गए जोटी कपड़ा और मकान पर कब्जा करने वालों के दिल छुए जैसे मैंने तो मजाग किया तो डाले मलिका एनेकी राम ऐसा मजाग मत किया करो मत किया करो सेटशी भारत आगे तुम जी सेटशी काम हो गया माल दिया माल लिया यह रहाप का बैग मेरा बस चले तो में प्ल भी तेर ना होने दू लेकल मा का कहना है कि शादी के महुरत कुछ महिनों तक नहीं और मा ककहना मैं थाली सकता मा की zer्माने वाली बहू एक चोट manifest यह मैं बदाशनी करसकता और शादी से पहले हम दोनों साथ में रहें, यह समाज बरदाश्ट नहीं कर सकता। इसलिए घर लिया है। शादी तक तुम, तुमारे भाईया, तुमारी भावी इस घर में रहना है। कैसा हैगा? Hmmmm, it's a beautiful house. पहस्चाना मुझे. ओ, तुम! दोस्त, उस रात के लिए मैं मौफी चाहता ह। उस रात तुमने वही किया जो तुम्हें करना चाहिए था। दोस्त, किया तो तुमने भी वही था, जो उस वात तुम्हें करना चाहिए था। Hmmmm, सुनो, तुम आज भी असली नकली चेहरा भाईचानते हो। सच और जुट तो इनसान के चेहरे पर लिखा होता है। तो यह लो, हजार रुपया। किस लिए? अगर कोई मेरी तरह हालात का मारा असली चेहरा और असली मजबूरी लेकर आए। तो उसके पीछे पुलिस मत तोड़ाना। मेरा बाप तो नहीं बच सका। शायद उसका बच्चा है। वाबा, क्या घर लिया है भारत में। मदा आ गया। आप रुपया तो कि नहीं है। बेटे, तुम क्या समझते हो, अगर ये रुपय तो मुझे नहीं देते, तो क्या मैं रिष्टा दोड़ देता। मैं इतना कमीना नहीं हूँ। सच? बगवान की कासम। अगर इन रुपयों के बगार ही चंपा का ब्या हो सकता है तो बोलिए भारात कब लाएंगे रामचन जी। रुपया अगर ना दूं तो तो दोश मेरा नहीं। अभी तो आप कह रहे थे के आप इतने कमीने नहीं। वो तुम्हा मजा कर रहा थ। तो इसका मतलब यह हुआ क्या आप कमीने हैं। बिठे। मैं तुम्हारे स्वर्गिये पिता का बच्पन का दोस्त। तुम्हारा चाचा हूँ। चाचा। येलो नोट और टाटा। अच्छा। जब का तुम लोग कहोगे शादी पकी। शादी हो जाएगी, धनिवाद। वाँ वाँ भया, मजा आ गया। ठीश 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 अपने होने वाले ससुर के बारे में ऐसा कहते हैं। होने वाले है न मा, है तो नहीं। बिलकुल। आओ आओ देपक, बन का इंस्पेक्टर। हो गई जित पूरी। यह सवाहल जिद का नहीं है भया वीफक आज जब अपने पाश सब कुछ आ तो फिर ये नौकरी करने की क्या जूरूरत है? भया हमने डिगरी का वट डिगरी ने हमारा बडा आपमान किया है और आज जब मेरी डिगरी हमें मान दे रही है तो हमें भी मान देना चाहिए कि अलला खैर करें बाते हमीन मीः आज अल्ला को बहुत धास सिक तू भी तो कभी राम का नाम लियाकर आधा दो उसरे मै तो हमेशा तेरे मूंसे तेरे भाई का ही नाम सुनता हूं जब सुनो। तो एकी रट क्यामि मिया मेरा भ़्ाई भारत क्या इंसान है क्या केरिक्टर है ? हमिद मिया मेरा जिन्देगी के भठकते वे मोड पर तो अगर मेरा भाई मुझे नहीं मारता, तो शायद आज मैं इस सीमा पर लड़ने वाला सिपाही नहीं होता, देश का दुश्मन होता, अमीदिया में अपने आपको लक्ष्मन तो नहीं कह सकता है, लेकिन, मेरा भाई राम है, राम. अगर तब यह ठीक नहीं है, तो अराम करो, बिल्कुल फिटू साप, तो फिर यह खांसी, इस खांसी से बच्पन में मा परेशान थी, स्कूल में टीचर, वाज में डॉक्टर, यह बीमारी नहीं, आदत है, आदत साप, लेकिन दुश्मन के अलाखे में कभी-कभी सांस भी र पुलिस से बचने के एक ही रास्ता है, कि गारी छोड़कर भाग जाए, भारत, यह समाल कर रखो, इसमें दो क्रोड की हीरे हैं, पुलिस तो निकल गई, लेकिन ये मलका नेकी राम कहा मर गई, आपरे क्या नशाय देशे शराब, पुनम, अरे, तुमने मुझे पहचान लिया, कैसी लेकिना, बाबसी आख, राम प्यारी, बुला पंडिस को, दिला दे भेए, पेरे, पेरे, बाबुजी, बेजियाने हमें सब कुछ बता दिया, इसके माबाप शादी से खिलाफ थे, तुम इसे भगा कर ले आए, घरवालों ने पुलिस पिछे लगा दी, इसलिए माने राम प्यारी से कहा, कि राम प्यारी इसे ऐसी कप्डे पहनाते, ये दूलन भी मैं ती आए, और पुलिस भी न्यवालों पिछें। पंडेचे, इस गाउं के खुलियावा में तुम भी खुलियावा, तुम भी खुलियावा, तुष प्योगे? अभी लाया, मोजंबी भी है, संत्रा भी है फल का फल और नशी का नशा तो ओ नम, मौका तो देख लिया होता, अगर पुलिस आ गई न, तो तुम्हारा ये नशा हम सबको लेटूपेगा ना धरंबुरा, ना करंबुरा, ना गंगा भुरे, ना जल बुरा पर पीने वालों को, आ पंडित जी, ना करना कभी नसीहत पीने वाला मरते मरते, बस करता यही वसीयत हो पंडित जी मेरे मरने के बाद, बस इतना पोश्क अठा लेला मेरे मूमे गंगा जल की जगा मेरे, मूमे गंगा जल की जगा फोड़ी मदिरा तप अका देना, पंडित जी मेरे मरने के बाद, पंडित जी सदियो पुराने मल खाने से, पोड़ी मिधी मंगवा लेला सदियो पुराने मल खाने से, पोड़ी मिधी मंगवा लेला उस मिधी का समझ के चंदर, उस मिधी का समझ के चंदर, मेरे माँ तिल प लगा देना पंडिक जी मेरे मरने के बाद मांक पे मेरी ओपीने वाले पे जाना तू आख के आसो पर पुछ जाओ अपा दिला मंडिक जी मेरे मरने के बाद मंडिक जी मेरे मरने के बाद सफर आखरी नंबा है सफर आखरी नंबा है कोई साथ में साथी तो चाहिए जूंके पहुचो जननत तक में जूंके पहुचो जननत तक एक दो तल साथ तिला दिला मंडिक जी मेरे मरने के बाद सफर आख यह कपड़े देखिए यह कपड़े किसके है मेरे हैं बाजी बंद के यह कपड़े किसके हैं पुछ के लिए हलो हलो इगल फोर जीरो टू स्पीकिंग गर्ष्ट पार्टी के मताबिक पुल तूटने की वज़े से बढ़ती हुई हिंदुस्तानी फोज घर चुकी है अगर अपने टैंक्स को वेस्ट बैंक से वेस्ट की डैरेक्शन में ले जाएं तो हिंदुस्तानी फोज को घरे में लेकर खत्म किया जा सकता है और एंड आउट अमीद अगर इन्हें खत्म कर दिया जाए और एगल फोरो टू बंकर इनके हेडकॉटर्स को खबर दी जाए कि पुल बन चुका है इसलिए बजाए वेस्ट को ये लोग अपने टैंक्स एस्ट को भेजें तो ना सिर्फ अमारी कंपनी बज जाएगी बल्कि हमारी अटिल्री इनके टैंक्स उड़ा देगी मगर ये कैसे हो सकता है हम लोग तो सिर्फ पहुच है हो जाएगा हो थै में तो जाएगी स्टरि प्सरों डड़ सबं़ द mlजू अर्स फ्हाएगा स्टरिव हुआ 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 झाल! झाल! प्रॉण झाल! झाल! भारत क्या हुआ? तो फिर सामने देखो सर, सिर्फ चारी लाशे मिली है पिर फिर्फ जेख रही हुआ रहा हुआ वाइब अवाइब ए दुआजाु ए और दो घोगाइब तुझार, तो अुआजा कि वाइब जाएब ए लुटार, आजा कि पाइब आणाएब। अभी अभी खबर मिली है कि हिंदुस्तानी फोजों ने पुल बना लिया है इसलिए वेस्ट के बजाए अगर इसकी तरफ अपनी टैंग फोज बेजे जाए तो बेटर आएगा ओवर एन आउट अमीद भाई अपने साथ ही बचाएंगे अभी अपने साथ ही बच जाएँगे हमित 거예요 वीजयबाई सवकर अचली जाना है भाईजां से मिलने इतनी सारे रुपए अरे तुलसी यह रुपए तो मुनने के लिए पर बाबू तुलसी तुम्हारा मजदूर साथी अब इस लायक हो गया है कि वो अपने मजदूर साथी के रहने के लिए एक मकान बहने को अच्छे से कपड़े और खाने के लिए अच्छी रोटी का बंदोबस्त कर सके कलाऊंगा और तुम लोगों किस पस्ती से दूर ले जा आज तो उठाई ले ना अरे तुलसी हमने भी सुन लिया कि हमारी तुलसी बस्ती से दूर बाबू के दिलवाई वह बड़े मकान में जा बसेगी काउन हो तुम लोग जी हम आपके दामाद है तीनो तो तुम ही वह भेड़िये हो अरे ससूर जी अब भले भेड़िये कहो यह कुत्ते हैं तो आपके अपने ही देखो मैं कै तुम मेरा पीछा छोड़ दो अरे तुलसी अगर आज हमने तुम्हारा पीछा छोड़ दिया तो कल तो यह बस्ती छोड़ देगी नहीं छोड़ते तुम लोग नहीं मानोगे ठीक है मैं चलती हूं लेकिन मेरे बाबा को भी साथ ले चलो बाबा चलो चल बएर भी रासन वड़ पॉच्छ अपने शसन कहती जोड़िक ओ ol हुआ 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 हु चार लंडलो कारे लो लेक लिए चार लो लो लुखिए लो ले लो लो गश्टी् medo लो लो nauc लुख लो प्रुटा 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 कुच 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 कुल ना, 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 कुल ना बचाओ! बचाओ! अनम्सी, इनकुतने मेरे बाबा को बादाला, मेरे पुनने को बादाला! मैंने तुमको पहले भी कहा था कि तुलसी मेरी पैल है और इस देश की बेटी और मैंने तुलसी को कहा था कि कसम वागुरू दी अगर तेरे जीवन में कोई रावन आया ना तो मैंस्की कर्दन को कट डालूगा अ respond alright मढई पहल पाड़ मिठा लागे alright यहीए वसरे यहीए यहीए वसरे व्सरे तो प्रादी, गुरु माराच कहने सन, कि सवा लग से एक रडाउं, ता गोविन सिंग नाम कहा हूँ, मेरे से में तो सिर्फ तीन ही आया, तो लग तीन रावन मारके, हर्नाम सिंग को फासी लगती है, तो लगण दो, की फर्क पन्दा, हर्नाम सिंग, सारी पस्ती जानती है कि तुमने दोशो, आपी वो लोग थे, और हर्नाम सिंग, आज अपने पास सब कुछ है, मैं इंसाफ के लिए बड़ी से बड़ी अदालत का दरवादा खटकटाऊंगा, बड़े से बड़ा वकील करूंगा, तुम बड़ी हो जाओगे हर्नाम सिंग, बाबू, मैं यह और तुलसी, एक तिन मैं मुसिबत में था, तुम अपने आपको बेचने के लिए तैयार हो गएं गैजु, और आज और आज चैहती हो कि तुम इस लाइक नहीं कि मेरे साथ मेरे खार चल सुखो, तुलसी, तुम्हारी रामाएँमें राम नहीं, मेरी रामाइँमें सीता नहीं हाँ, हाँ तुलसी, चलो घर चले हाँ, यही है तुलसी, मेरी मजदूर साथी, आ ऐसा ही इसी घर में रहेंगी भाया बजी बजी मा बजी, कहाँ खो गया था रे बजी, कहाँ चला गया था तेरा भाजू कुछ नहीं मा मोर्चे पे था, देखने रही है वर्दी भाया, मैंने कहा तो नहीं कि जब तक इस लाइक नहीं हो जाओं कि अपनी शकल दिखा सकें घर वापस नहीं आओं बजी हाँ जी, हम तो इस लाइक नहीं कि भाया हमसे बात भी कर सकें अरे चंपा तेरी तो चंपी करागा मशरी देंके एई, मेरे हिस्सेगी राखी रखिये न दायने हाथ में ना सही, बाय हाथ में बांदेना भारत आप यह आजकर तुम भारत-भारत भाग करने लगी अगर तुम्हे नाम बहुत पसंद है तो चलो आज से हम अपना नाम भारत रख लेते अपने कॉलेज में शीतल ने एक ड्रामा किया था, उसके हिरो का नाम भारत था विलंच नाम मोहन तो नहीं था नेगी राम प्लान के मताबिक आप लोग अपने अपने प्राविंस में अपने अपने प्रांत में ग्याँ, चावल, सर्सों का तेल, मत्ती का तेल, घी, बाजरा, मक्का, खाने पीने की हर चीज को खरीद कर खुफिया गदामों में दबा दें जैसे जैसे माल दबेगा वैसे वैसे भाव उठेगा एक करोड की लागत पर बीस करोड का मुनाफ़ा होगा बोली आपका मन्जूर है? मन्जूर है, मन्जूर है वाव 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 यह हुई ना एक था, मुझे खुशी है कि आपने नेकी राम की बात मान ली और इस खुशी के मौके पर मैं आशा रखता हूँ क्या आप नेकी राम के घर पर आकर एक छोटी दावत कबूल फरमाएंगे अरे मोहन बाबू स्वाक्तम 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 आप जैसे होनार आदमी को देखकर तबीद बाग बाग हो जाती है बगवान करें हर बिजनसमेन आप जैसा इमानदार हो जाए आए आपको दोस्तों सब्सक्राइब श्रीकाली चल्ड़ कोपाल और आप हैं श्रीप भारत और यह हैं शीतल मेरी वनेवाली पत्नी आप जैसे आपको यादने रहा इनको भी देखा है जैसे पार्टी में नहीं सहब आपने इने टीवी पर देखा हो आप यादा हम लोग यादनी की रात थी मैं बहुत खुश था और आपने तरफ रा गाना सुना कर उस खुशी की घड़ी को चार्चांग लगा दिये तो महान बाबू, खुशी के मौके पर दर्थ भरा की छेड़ना बड़ी मनहुसी बात होती है, मैं उसके लिए शर्मिंदा हूँ अरे, यह कहकर आप मुझे शर्मिंदा करें शीतल, बुथ बनी खड़ी हो, भूल गई अपने पराने दोस्तों को नहीं मुझे पैचाना और नहीं भारत को तो आप दुनों एक दूसर जानते हैं, पुरानी पैचान है हाँ, मुहन सहब, शीतल ने बहुत गीत काये हैं टीवी पर क्या जोड़ी थी इसकी और भरत की अरे, शीतल, हम सही परदा बस, यूही, कभी मौका ही नहीं मिला मौका मिला नहीं करता, मौका जूना जाता तो इस अच्छा मौकार कम मिलेगा शीतल भी है, और भरत भी, और हम भी तो हो जाए एक मुद्दत हुई है इन दोनों के गीत को सुने हुए क्यों शीतल, मिल गया न मौका मगर मैं, मैं सब कुछ भूल चुकी हूँ क्यों साब, आपको भी कुछ याद है और आप भी भूल चुके हैं खाब के धुंदले शहर में अकसर एक परचाईं फिरती है वाह, तो आपको याद है, तो हो जाए लेकिन आपको अकेले जाना होगा क्योंको शीतल तो सब कुछ भूल चुकी है कोई साथ न दे मेरा, चलना मुशे आता है हर आग से वाकिव खुन, जन्ना मुशे आता है तो छेड दो नगमा भरका दो चिंगारी और लगा दो आग महफिल में मैं ना भूलूंगा मैं ना भूलूंगा इन रस्मों को, इन कस्मों को, इन रिष्टे नातों को मैं ना भूलूंगा मैं ना भूलूंगा इन रस्मों को, इन कस्मों को, इन रिष्टे नातों को मैं ना भूलूंगा मैं ना भूलूंगा हुग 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 समय की धाराने मर पहजानी है जो घड़ी जीए जो घड़ी जीए वही रह जानी है मैं बन जाओं सास आखरी मैं बन जाओं सास आखरी तु जीवन बन जाओ जीवन सास आखरी मैं ना बुरूगी मैं ना बुरूगी मैं ना बुरूगी मैं ना बूरूगा मेहकता आंगन हो कभी दिल दुलहन हो कभी ना संग छोड़े कहीं पे छुप जाना है कहीं बिबस जाएंगे अरु का बात चली जो देखो रात ढली ये बाते चलती रहें ये राते ढलती रहें मैं मन को मंदिर कर दालू तो फुजन बन जा मंदिर से पूजाता रिष्टा में ना भूलोगा में ना भूलोगे मेना बुरूदा, मेना बुरूदी सुनो तुमने बादचा काया, मुझे बादचा लगा गुटनाइट अरे हमीद, तुम्हारे बारे में विजे से इतना कुछ सुन चुका हूँ लगता है, मैं तुम्हें बरसों से जानता हूँ आयन, आपके बारे में इतना सुन चुका हूँ कि लगता है, आपको सजियों से जानता हूँ बरकुदार, वैसे आपकी उम्र कितनी है काट दीनवाद, खेर भाई जान, किस्सा मुक्तसर सा है, यह विजए है ना विजए, हर वक्त आपके नाम की रट लगाए रहता था, और कहता था, कि हमारा देश मेरे भाई जैसे इंसानों के बल पर जिन्दा है, और सच कुछी तो भाई जान, जंग के मैदान में जिस किस्ती आपिट हऊता, भॉपरास में, अभाई जुञा सरा है जास भाई हुआ, जसाम हिए क्मी शुची नाहिए, विए पंधर रह भाई के अधा जाजे अहिं केंदाई हुद्ट opinट बसके की खेंदiona हिए, पंडरान शॉयां हिस्ता ग जाटि खेंदों ते अर्म हांिया वेरी गूड, वेरी गूड, मुबारक हो, मुबारक हो अरे, सुबह हो गई, आज तो 15 अगस्त है, आज तो लाल किले पार प्रदान मंतरी की स्पीच है, मैंने आज तक मिश नहीं की लेकिन अगज बड़ी गांते वही बश्कुएं दुकान में या दुकान से कीचे दिख रही है, और इसमें जरादी संगे निम्झे है, आजसे लोग जो नाजाय करिए से समान को रोगते हैं और उनके भाड से बेश रिखते हैं, वो लोग जो काला बजार करती हैं, इनके जरूइन शुक्त नियुक्त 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 तरुषर के लुखे के लिए शहीत हो गाए अगर जियो तो इस देश का सचा शेरी बज़िए नौजवानों को हमसे भी जाजा एक मजबूत शक्ति साली भारत की जरूरत है और भारत को नौजवानों की उतनी ही जरूरत है भारत आज तुम्हें रोटी कपड़ा मकान की जरूरत नहीं तो प्रधान मंतरी के भाशित दुराई देने लगे तुम चाहते हो दबायावा अनाज बाहर निकाल दिया जाए सेट जी रोटी कपड़ा और मकान की जरूरत तो इनसान को सद्यों पहले भी थी लेकन तब उसकी दुरूरत पूरी हो जाती थी सिर्फ इसलिए कि तब अनाज दबाने वाले सेटने की इराम नहीं थे भारत अनाज दबाने वालों जरब बाहर निकल कर राशन की दुकानों पर भीड तो देखो राशन की दुकानों की भीड कम करना हमारा काम नहीं, सरकार का काम है हमारा काम समाचवाद के सपनें देखने वाली सरकार को खत्म करना है सेड़ जी, सिभे पहले के हालात के मारे हुए 60 करोड इंसान अपने हाथ भाप जैसे सरमायधारों की गرदन की तरब है अगर हमारे खिलाफ जाने की कोशिश की, तो हमारा कुछ नहीं बिगड़ेगा सेर्ड नेकी राम के पास जो तुमारे दस्तखत कियोए कोरे कागजात हैं, वो तुम्हें फांसी के फंदों तक ले जा सकते हैं येस, इंस्पेक्टर दीपक स्पेकिंग मैं आपको आठ तस फुफिया गोदामों का पता बताना चाहता हूं अगर आप वहाँ आज ही छापा मारें, तो अनाज ही अनाज मिलेगा इंस्पेक्टर दीपक, तुम्हारे भाय के दस्कत कियोए ये कागजात हमें स्पेशल ब्रांचे बेजे हैं और इन कागजात से ये सबूत मिलता है कि जिन जिन गोदामों पे तुमने छापा मारा, वो तुम्हारे भाय के थे ये नमुम्किन है सर और ये ही नहीं, तुम्हें याद होगा जब मैंने स्मगलिंग के एक गेंग का पीछा करके पुनम नाम के एक लड़की को गिरफतार किया तो उसे किसी ने गोली का निशाना बना दिया और इन कागजात से ये भी सबूत मिलता है कि उसका काटिल तुम्हारा भाई है भारत के नाम वाविंट, क्या कहते हो काम हो गया? येस सर, फ्लाइंग स्पैट को हर चौराय पर, हर चौकी पर, हर एरपोर्ट पर, यहां तक के रेलवे स्टेशन पर भी भारत की तस्वीर पहुंच चुकी है अब वो शहर से बाहर नहीं जा सकता गुड, तुम यहीं पर जूटी दो आज की ताजा खबर, बड़े-बड़े शहरों में सिर्फ चार दिन का राशन बाकी रह गया सरकार देली से और पंजाब से गाड़ियों में अनाज भर-भर कर भूके शहरों को भेज रही सजनों, आपका इदास नेकी राम आपको हमेशा नेक सला देता रहा है आज फिर सला देता है कि अगर दो चार रेल के पुल उड़ा दिये जाएं तो गाड़ी मंजिल तक पहुच ही नहीं सकती लेकिन नेकी राम जी पुल उड़ाने से फाइदा पाइदा? अरे जनता आग लगा देगी, सरकार का तकता पनड़ जाएगा तब सरकार को मालूम होगा जेहूं का बेवपार अपने हाथ में लेना कितना महंगा पड़ा अगर सरकार बेवपारियों की पीट पर छुरा गोंप सकती थी तो बेवपारी भी हाथ में चूड़िया पहन कर नहीं बैठे हुए वह सिखने की राम वह कौन-कौन सब फुल लगाना है मुझे ये बदला दिया जाए पहला बार बंबई जाने वाली गारी पर हो जाए ये काम मैं आज रात कोई कर देता और इसका इल्जाम भी भारत के सर होगा वो कैसे? भारत की दस्थखत किये हुए कोरे कालजाद जिन्दाबाद कुछ पुलिस तक पहुंच चुके हैं और कुछ मेरे पास हैं अब तक तो पकड़ा भी जा चुका होगा भाया की गारी शीतल शीतल आखर बात क्या है? जी कुछ खोटन है जिसके कारण दूब्ली होती जा रही हो नहीं तो अंगोठी निकालती हो, पहनती हो ये शाली के कारट पसंद नहीं है? मुझे आपसे कुछ कहना है रोका किसने दिल और दिमाग में एक अजीब सी कश्मकश है कहो न ये ये शादी नहीं हो सकती क्यों नहीं हो सकती इसलिए कि मैं मैं आपसे मैं मुद्द से जानता हूं कि तुम किसी और से प्यार करती हो फिर भी आप मुझ से शादी करना चाहते हैं तुमने उससे शादी क्यों नहीं कि जिससे तुम्हे प्यार था प्यार है वो मेरी भूल थी भूल नहीं पाप कहो हाँ हाँ पाप मैंने दौलत को प्यार से ज्यादा कीम्ती समझ कर सपनों की ताज महल को काला कर दिया आप मुझे थपड मानने के बजाए दाली बजा रहे तुमने अभी जो कुछ भी कहा मैं बहुत पहले से जानता हूं और शीतल मेरा वह कहना के मां कहती है शादी की महुरत में बहुत महीने बाकी है सब जूट था ना तुक था मैंने ये सब कुछ तुम्हे परकने के लिए कहा था और इस परक की कसोटी तसे हिटने एक इराम की घर भारत से हुई मुलकात थी तुमने कहा मैं भूल चुकी हूं उसने कहा मुझे सब कुछ याद है वक यळा आ रहा था कि तुमने मेरा हाथ छोड़कर उसकी आवाज म में आवाज मिला धि मैंने उसी वक्त तुम्हे ब्लविदा कह दिया था शीतल, अगर मैं तुम्हें भारत से दूर लाया हूँ, तो मैं तुम्हें भारत के पास वापस भी ले जाऊँगा मैं जानती हूँ अब ऐसा नहीं हो सकता हो का, मैं अभी गया, अभी आरा अरे वाह, दोनों तरफे आप बराबर लगी हुई, शीतल ने आपको आवाज दी और आप आगए मोहन बाबू, शीतल की आवाज सुनने वाला भारत मर चुका है थाओ शीतल की खसम, खसम अपनों की खाई जाती है, वैरों की नहीं नहीं भारत, शीतल अब भी आप से प्यार करती है मोहन बाबू, मैं दीवार पे सजने वाली तस्वीर नहीं जिसे जब मन में आया उतार दिया जब दीवार सूनी लगी तुसे फिर से लटका दिया अरे घुसा छोड़ो यार मैं तो अन जाने से तुम दोनों की कहानी में आ गया अब जान भूच के निकलना चाहते हैं आप दोज, प्यार की कहानी एक ऐसा पिंजरा है जिसमें मन का पंची फढ़ा तो सकता है अगर निकल नहीं सकता भारत, ओहन हस्ते खेलते जिंदगी की हर मोर से निकल जाता है और घूम के पीछे कभी नहीं देखता आपकी हंसी रो रो के कहती है कि आपका मन दुखी है मैं? मैं क्यों रोने लगा? इसलिए कि आप विशीतल से प्यार करते हैं नहीं भारत, तो प्यार करने वाले जब फिर से मिल जाएं तो प्यार करने वाला कभी दुखी नहीं होता अन बाबू और भी गम है जमाने में महपत के सिवा अलो हाँ विजे मैं बोल रहा हूं अया कहां से? आए शीतल के घर से शीतल के घर से? आइस्ता बोलो फिजे तुम अपनी यूनिफर्म पहन के यहां फॉरंच ले आओ आपके नाम वारंट नेकी राम के पास आपके दस्तखत किये हुए कोरे कागल बंबई के रास्ते में रेल के पुल भाया, कौन विश्वास करेगा आपकी बाता? तुम करोगे इससे क्या फाइदा? विजे मैं अगर अकेला निकला तो पकड़ा जाओंगा मुझे एक साथी की जरूरत है तुम्हारे साथ निकलकर अगर उन्हें रंगे हाथों पकड़ लिया तो फिर जिन्दगी के बहुत से रास्ते साफ हो जाएंगे अंदेरे में तीर चलाने वाली बात है भया लेकिन इसके सिवा कोई चारा नहीं विजयाओ आप नहीं जा सकते आपको मेरे साथ पुलिस टेशन चलना है मुझे एक रात की महलत है मैं एक पल्क की महलत नहीं दे सकता अगर तुमने महलत नहीं दी तो अनर्थ हो जाएगा देश के दुश्मन अपनी चाल चल देंगे और भया को बेगुना साबित करना नामुम्किन हो जाएगा दीपक इस महलत का फैसला मेरे ओफिसस कर सकते हैं मैं नहीं कि दिपक मैं तुम्हें गैरंटी देता हूँ कल सुबे तक भया तुमारे हवाले हो मैं मजबूर हूँ आगलमत भय्या मेरा 메कर्टविह इस देश का कानून है और म्यरा कर्टव इस देश की रक्षा आए भय नहीं देख दीपक, सवाल इस बात का नहीं की कर्थव्य के रास्ते पर कौन आगे है और कौन पीछे, सवाल तेश की रक्षा है, अगर आज तुमने भाईया को जाने नहीं दिया तो शायद जिन्दगी भर पच्टावा रहेगा, मैंने कहाना मैं मजबूर हूँ इपक भाईया को मंजब तक नहीं पहुचने लेगा, अचला प्राजी, आम किस मर्ज की दवा है भारत कहा है, कश्मीर से कन्या कुमारी तक, सदेश, तुम जीव के पास ठैरो, ओके सर्थ भाईया, मैं कहता हूँ बहतरी इसी में है, चुप चाथ मेरे साथ चले चलेगा अदी फक्त, मैं फिर कहता हूँ, मुझे सिर्फ आज रात के लिए छोड़ दो मेरी जूटी आपको पकड़ना है, छोड़ना नहीं, चलिए, चलिए हे, चोड़ तो नहीं आई ना भाईया, मैं कहता हूँ, रुख जाओ शीतर तुम किसी भीतर इनकी चीप लेकर अगले मील वाले पत्थर तक पहुंचाओ, मैं वहां पहुंचता हूँ, जल्दी पारत पारत तुम्याई इतरो, मैं कहता है बड़ने कि कुछ इसकर दिए जय संयु हो, मैं कहाँ पहुआता है नहीं आईटान, चैड़न ळुम्याऊ हुख कर दो दो कर दो को तुम तुम ठीक हो ना ठीक ही तो हूँ बोलियों की हावास सुनके मंदल क्या था इसे पहले की दीवा क्या हाँ जाए हमें यहां से चली जाना चाहिए पीछे क्यों है तकि पीछा करने बारे को देख सकू हूँ बहुत खून भेगया है लाओ गुरुमाल बांदू बहुत दर्द है ना मैं जानती हूँ गोली लगने के बाद बहुत दर्द होता है तुम तो ऐसे कहरी जैसे तुम्हें गोली लगी हूँ गोली तुम्हें लगी मुझें लगी एक ही बात है ना चलो जत को भूले ख्यालों में जूले जल जत को भूले ख्यालों में जूले बहारों में जूले सिवालों में जूले आख तरी में मानक समार तू दुलहन तनका तू जूलहन जिस्ता में ना बूलूंगी में ना बूलूंगी में ना बूलूंगी में ना बूलूंगा में ना बूलूंगी टीपक ने एक मुसाफर से मोटरसाइकल चीनली है वो पहुंसता ही होगा भाईया खून शीतल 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 मुझे बताया तक नहीं तुम्ही बहुत दूर जाना है बड़ा काम करना है तुम्ही मेरी सोगन भारत जिनको प्यार किया जाए उनका दिल नहीं दोड़ा करते जाओ भारत शीतल पहले भी तुम्हारी आमानत थी अब भी हम इसके साथ है इसको कुछ नहीं होगा जल्दी जाओ नहीं तो तु मेरा मरा मूँ देखोगी भी यह चलो यह लोक्षीतल को हॉस्पिटल ले जाएंगे तुम चलो विजे अपनी भाई का खेल रखना हारत कहां है कश्मी से कन्य घुमारी तक और बापो गाड़ी घुमारी ची शीतल को हॉस्पिटल ने चलते नहीं भाईया नहीं हॉस्पिटल जाने का वक तो निकल गया है अब कहीं और जाने का वक था क्या किसी अखेल? हाँ मुहान बापो अब तो कुछी सांस दोगी महमान हूँ सुनिये आप आप तुलसी है ना? हाँ आप मुझे नहीं जानती जानती हूँ आप आप बापो की नामन की सीता है मैं और सीता नहीं तुलसी नहीं सीधा तो बनवास में भी साथ देती है मैंने तो दुप में उसका साथ जोड़ दिया था तुलसी भारत फिर मसीबत में है तुम उसका साथ मत छोड़ना यह लो उनकुठी इसे पहन लो भें यह आपके हाथ में अच्छी लगती है तुलसी जानेवानों की बाद नहीं मोड़ा करते है इसे पहन लो भागवान की है ने मेरी ना सहे तुम्हें तुम्हारे भारत की सौकर भारत आपका है तुम्हें मेरी भारत की सौकर्ट अपक्तु पहननो याओ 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 अपने बेहन को विदा करते हुए भाई नहीं रोएगा तो और कौन रोएगा मुहन बाबू आपने मुझ पर बहुत से एहसान किये एक आखरी एहसान और करेंगे कहूं तुम्हें भारत खत्री में है उसका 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 साथ दीजे बादा बादा यसका भादा आपने किइव तुम्हें उसका जसका भादा पर मेन परोन पर दंस शीतल, क्या होगा? मुझे, मुझे हवा कहे एक चोंका आया और आका राल विदा कहे गया मुझे, शीतल, भाईया हलाच जब यकर लेते हैं, तो इनसान बुरी से बरी बात सोचता है शीतल को कुछ नहीं होगा अगर कुछ नहीं होता ना तो इतना कुछ ना होता विजया खैर, तुने ये जीप कब रोकी, क्यों रोकी? बेवर्शी के आलम में आप फूट फूट के रो रहे थे बाद उसे खोन बहरा था और दीपक तेज रफतार से पीछा कर रहा है वो हम तक तो नहीं पहुँच सकता लेकिन जीप के टार पर गोली चला की उसे बेकार कर सकता है इसलिए अपने आपको याँ चुपा लिया चलो विजये, चलो उसे थोड़ी दूर और जाने दीजे भाईया पहले पासवले काउं के हस्पिटर जाएंगे ये तो पुलिस के ऐस है पहले गोली निकालो, डॉक्टर बिना पुलिस को इतला दिये, मैं कुछ नहीं कर सकता फॉजी अफसर होकर आप इस तरह गैर गानूनी काम करने को कहते हैं गोली निकालो, डॉक्टर, नहीं तो मेरा भाई गोली गार देगा अच्छा यहां कोई आया था? यहां तो कई आये, कई गये वो तो शायद आप वो हैं जिन्होंने गोली चलाई थी मेरी बात का जवाब दो, डॉक्टर गोली निकलवाने वाला अपने भाई को लेके निकल गया वो यह है, वो रही गोपाल की गारी अच्छा तेरी की पेट्रोल खतम हो गया गोपाल बहुत आगे निकल जाएगा, उसे पकड़ना मुश्किल हो जाएगा फिलाल तो दीपक से बचना मुश्किल है अलो ब्रदर वीजे टीपक भाईया तुम मोटर साइकल लेके चलो, मैं इससे इनने पट लूँगा भाईया मैं कहता हो रुक जाओ टीपक मुझ में विश्वास करो, मैं वापस आके अपने आपको पुलिस के हाले कर दूँगा अजाओ पुलिस क्वोnor आईया भाइया तो गए शाट आप आए साइगे शाट आप पुलिस ओफिजर हो तो तेरे जैसा मुझे तुम पर नाज है वैसे मैं भी कोई देश का दुश्मन है मुझे भाइया तक पहुचना है देख मेरे भाई जीप में पेट्रोल खतम है और तेरी मोटर साइकल गोली खाके घाल बढ़ीगे चल कहीं से दूसरी सवारी का बंदबस करें और आगे चलें मैं और तुम्हारे साथ क्यों पुलिस और आर्मी का तो चोली दामन वाला साथ होता है साथ जीएंगे साथ मरेंगे गाड़ी इदर से जाती है उदर से आती है एक ही वार में दूब्पल उड़ जाएंगे रेलवे लंगड़ी हो जाएगी उसके बाद एक वार और और बंबई का रास्ता बन घटिया आदमी घटिया बात करता है कोपाल दो चार पुल उड़ाने से सिर्फ दो चार हजार आदमी मरेंगे नेकी राम से कहो किसी भयानक ताकत से आटम बं लेकर फोड़ दे पिर चारो तरफ लाशे ही लाशे होंगी तुम और नेकी राम मिल के लाशों का बयो बार करना सबसे पहली लाश तुम्हारी होगी जिसके लिए बं नहीं तिरुफ एक छोटी सी गोली चाहिए सोच लो तुम्हारा दोस्त हूँ भारत मेरा दोस्त नहीं भारत सबका दोस्त है हाँ तुम उसके दुष्मिन हो रो आठ दिशमत को जिन्दा नहीं चोड़ना चाहिए आल साथ पिट पेवार नहीं करता पर तुमारे तो छाती नहीं छाती दीरो की होती है चुगो की नहीं आल साथ तलबार फैंक दो नहीं तो गोली चल जाएगी फैंक दो रिवोल्वर एई तो तुमारा ये बाम तुम सब को औरा देगा अगर मर्द हो तो दो बराबर की टककर लड़ो बिना तलवार के अला अगर मर्द हो तो बराबर वाले के साथ टककर लो दूसरा आत लगाना दूसरा जी माराज अपमसा आएगा! तरी पाएगा! आएग! आएग! इप! इप्टा साख़े! अद्दू! पाएग! आप अपरजय हो बाभा! वर दीज मुझे! आएग! आएग! पाएग! इप्टा! आएग! आएग! इप्टा! आएग! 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 हर नज जा जा वेचित, हो तो अली चलते हम्वारी आ हीर शीक, आ बलो, जो बलाइ शालते हो, कस्षीयों आ अगलो, आ जालते हो, कस्षीय का, आ गयास्त अवाला, किसपारी बृला नामी, आप राजी, तुसे बंभरूथ उठालो, तो मैं प्वारा जणा आओओ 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 अच्छा तो होता गर नेकी राम प्लान के मुताबग इस भारत की गर्दन भारत सरकार के फंदों में गुठ जाती है लेकिन मुरली वाले की मुरली यही सुनाती है कि इन तीनों को फौर अन गोली मार दी जाए प्राओ। और भारत के आओओ। वोली मेरे जेवल्वर में गोली आओओ। तु मेरे रफॉलर रख़ख Michael यह बेगे जेवल्व में कुछार के लाता हूँ हुआ है कर द suppression. कर द से थे भाई! कर द में पर्दक कर द स. बहर नदोके बहर वाँ! एगे! अजयजफ! अपूँए! गừज़ा, गुलीज! आपरादी, आपरादी, नहीं, मेरी, आतो मेरी पार्टी है, आतरा है कगड़े को कहले, आतरा है आतरा है आयाँ! इचेट! हाँ! हाँ! वे लोशो के? पारत के साथत्योर्ण? उस्मियाओ! और अपनी आखों से देख लो तुम्हारा भारत बेहोश है अगर उसे यहां से बीचे भेंग दिया जाए तो उसकी लाइश तक नहीं मिलेगी अगर उसकी खेरियत चाहते हो तो अपने आपको मेरे हाद्यों प्यावाले कर दो जल्दी करो जल्दी करो जल्दी अब जल्दी से स्तार को मेल कनेक्शन सा जोड़ दो जल्दी तेख लिया नेकी राम प्लान का क्रश्मा भारत के टुक्ड़े टुक्ड़े हो गए फूँ थोड़ा से धुआ कर दो ताकि एंजिन ड्राइवर को कुछ दिखाई ना दे भारत का इमानदर मजदूर इमानदर बिजनसमेन इमानदर फौजी और इमानदर पुलिस सब ख़त्म हो जाएगा हाँ तेन क्याते ही फंडल दबादो और पुरूनादो आपको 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 जो बोले इसको निहाद, जत्सरी आगाद वादीरामा, अद्टनु जजशाम ने कुनून की किताब के साफसे, उमर क्याद की सजाजिती मेरे जाज जाज होंदा ना, वधिनामा, ऐस थलवार ना, तेरे टुकले-टुकले करके चिलकवूंग खळाता, हर भासे, चाल, बार तु तो मेरी पाटीद होए? सर्दार जी मुबारक हो प्रफ्टनु प्रफ्टनु जाज हो ही पाटीद जा राटीद तु ग्रफ्टनु जाज हो दुटनु इन रस्मों को, इन कस्मों को, इन रिष्टे नातों को, मैं ना भूलूंगा, मैं ना भूलूंगा मैं लूलूंगा